बिहार टेट स्टेट एक महत्वपूर्ण परीक्षा है, जिसे सरकार पिछले सात आठ वर्षों पर पुनः आयोजित कर रही है। इसमें हमारे पास करियर तलाश करने का एक सुनहरा मौसा, मौका है। अगर हम इस बार सफल नहीं हो पाते हैं तो पता नहीं फिर हम आगे सरकार कब परीक्षा लेगी और कब हम सफल हो पाते हैं। इन परीक्षाओं में संस्कृत एक महत्वपूर्ण विषय है और इस विषय में कंपटीशंस भी ज़्यादा हैं और सब्जेक्ट भी कम है। इसके लिए हमें जितनी अच्छी हमारी तैयारी होगी, हम उतना ही सबों से आगे होंगे। हमारे मार्क्स जितने अच्छे होंगे, हम उतने ही सिलेक्शन लिस्ट में सबसे ऊपर होंगे। इसके लिए संस्कृत में कुछ चुनिंदा प्रश्नों को मैंने आपके लिए सेलेक्ट किया है, जो पिछले कई परीक्षाओं में भी पूछे गए हैं, पुनः आने की पूरी संभावना है। इसलिए आप मेरे साथ, मैं प्रश्न करूंगा, आप मेरे साथ साथ उत्तर देने की कोशिश करेंगे। आइए, प्रश्न वन, हमारी प्राचीन संस्कृति कहाँ सुरक्षित है? ऑप्शंस हैं वेदों में, उपनिषद में, पुराणों में, धर्मशास्त्रों में। तो सही उत्तर होगा वेदों में। प्राचीन भारतीय वेद कौन सा है? प्राचीन भारतीय वेद कौन सा है? तो ऑप्शन है सामवेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। तो सबसे प्राचीन वेद सा ऋग्वेद के नाम से जाना जाता है। ऋग्वेद में, ऋग्वेद कितने मंडलों में विभक्त है, अर्थात ऋग्वेद में कितने भाग हैं, कुल भागों की संख्या जो है ऋग्वेद में वह कितनी है? तो टोटल ऋग्वेद को सात, आठ, नौ, दस, दस भागों में बांटा गया है। ऋग्वेद में सूक्तियों की संख्या कितनी है, अर्थात दस मंडल जो इसके हैं उन दस मंडलों में कितनी सूक्तियां दी गई हैं? तो दस सौ अट्ठाईस। भारतीय संगीत का प्रारंभ कहाँ से हुआ? भारतीय संगीत का प्रारंभ कहाँ से हुआ? पुराण से, ऋग्वेद से, सामवेद से, अथर्ववेद से। तो इसका सही उत्तर होगा सामवेद से। सामवेद में कितने मंत्र हैं? सामवेद में मंत्रों की संख्या कितनी है? एक हज़ार छः सौ पचहत्तर, एक हज़ार आठ सौ पचहत्तर, एक हज़ार नौ सौ पचहत्तर, एक हज़ार चार सौ पचहत्तर। सही उत्तर है एक हज़ार आठ सौ पचहत्तर। अथर्ववेद में कितने कांड हैं, अर्थात अथर्ववेद को कितने भागों में बांटा गया है? कुल अथर्ववेद कितने भागों में बटा हुआ है? पंद्रह, बीस, सत्रह, अठारह। कुल भाग हैं उसके बीस। अथर्ववेद में कितने मंत्र हैं? पाँच हज़ार आठ सौ सतासी, पाँच हज़ार नौ सौ पचासी, छः हज़ार तीन, छः हज़ार आठ। तो सही उत्तर आएगा पाँच हज़ार नौ सौ सतासी।
अथर्ववेद के किस कांड में भूमि सूक्त है? अथर्ववेद के किस कांड में भूमि सूक्त की चर्चा की गई है? यह अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न है जो इसके पहले भी कई परीक्षाओं में आ चुके हैं। भूमि सूक्त किस कांड में है? तो अथर्ववेद के बारहवें कांड में भूमि सूक्त है। गर्मी से तपते हुए लोगों की रक्षा कौन करता है? वृक्ष, बादल, छतरी, इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर होगा वृक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, संगीत किसे कहते हैं? नृत्य, गीत, वाद्य या इन तीनों को? तो सही उत्तर होगा इन तीनों। आगे प्रश्न है, संस्कार उत्सव पर गाए जाने वाले गीत कहलाते हैं। संस्कार उत्सव अर्थात हमारे यहाँ जो मुंडन है, विवाह संस्कार है और अन्य भी जो ग्रामीण या शहरी संस्कार होते हैं, उनमें जो गीत गाए जाते हैं वो गीत क्या कहलाते हैं? गीत, संगीत, संस्कार गीत, वाद वादन। तो सही उत्तर होगा संस्कार गीत। मुसलमान किस नाम से उपवास तोड़ते हैं? अर्थात उनका जो तीस दिनों का रोजा होता है तो वह प्रतिदिन सुबह से शाम तक रोजा रखते हैं और शाम में रोजा वह तोड़ते हैं, तो वह किस नाम से जाना जाता है? उसे इफ्तार कहते हैं, जो हमारे हिंदुओं में पारण के नाम से जाना जाता है। ईद माना जाता है। ईद कैसा पर्व माना जाता है? ऑप्शंस हैं तपस्या और उपासना का, धार्मिक कट्टरता का, त्याग और बलिदान का, इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर होगा तपस्या और उपासना का। गांव किसने बनाया? गांव में हम लोग रहते हैं, भारत गांव का देश है, इस गांव को किसने बनाया? मानव ने, प्रकृति ने, व्यापारियों ने, कोई नहीं। सही उत्तर है प्रकृति ने। ग्रामीण लोग नगर की ओर पलायन क्यों करते हैं? यानी गांव के जो लोग हैं वह नगर मुख्यतः किस कार्य के लिए आते हैं? आराम के लिए, धनोपार्जन के लिए, शोभा देखने के लिए या कोई नहीं। तो सही उत्तर होगा धनोपार्जन के लिए, क्योंकि उन्हें गांव गांव में रोजगार की कमी है, जबकि शहर में कंस्ट्रक्शन वर्क बहुत सारे चलते हैं, तो उनमें उनको आराम से रोजगार उपलब्ध हो जाता है। भारत में अंग्रेजी शासन के विरोध की ज्वाला कब जली? अर्थात भारत में अंग्रेजी शासन के लिए सबसे पहले आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? अठारह सौ चौवन, अठारह सौ साठ, अठारह सौ पैंसठ, अठारह सौ सत्तर। सही उत्तर होगा अठारह सौ पैंतालीस, सॉरी अठारह सौ चौवन। भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ? भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ? 1845, अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ साठ, अठारह सौ पचासी। तो जैसा कि आप लोग सभी जानते हैं कि प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन हुआ। पटना में इससे जुड़ा एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, पटना में स्वतंत्रता सेनानियों ने सर्वप्रथम तिरंगा कब फहराया? 19 जून अठारह सौ सत्तावन, उन्नीस जुलाई अठारह सौ सत्तावन, उन्नीस अगस्त अठारह सौ सत्तावन, बीस अगस्त अठारह सौ सत्तावन। तो सही उत्तर है उन्नीस जून अठारह सौ सत्तावन। प्राचीन शाहाबाद जिले पर किसका अधिकार था? कुंवर सिंह, डनवर, पॉल, मोहम्मद कासिम। किसका अधिकार था? तो सही उत्तर है कुंवर सिंह। कुंवर सिंह ने किस अंग्रेज सैन्य अधिकारी को पराजित किया? किस सैन्य अधिकारी को जो बहुत महत्वपूर्ण था, जिसके बाद इनकी प्रसिद्धि चारों ओर फैल गई, किसे पराजित किया था? लेग्रेंड, डनवर, इरविन, डगलस। तो वह सैन्य अधिकारी डनवर थे। बुद्ध काल में पाटलिग्राम कहाँ स्थित था? बुद्ध काल में पाटलिग्राम कहाँ स्थित था? गंगा किनारे, सोन किनारे, पुनपुन किनारे या इनमें से कोई नहीं? तो सही उत्तर होगा मित्रों, बुद्ध काल में पाटलिग्राम गंगा किनारे स्थित था। आगे प्रश्न है, पाटलिग्राम एक महानगर होगा। पाटलिग्राम आने वाले समय में एक महानगर होगा, यह किसने कहा था? महावीर ने, गौतम बुद्ध ने, अशोक ने और प्रसेनजीत ने। सही उत्तर है गौतम बुद्ध। ये कई बार पाटलिपुत्र घूमने के लिए आए थे और उन्होंने प्राचीन काल में ही यह कहा था कि आने वाले समय में पाटलिग्राम अर्थात पटना एक बहुत बड़ा नगर हो जाएगा। क्षमा राव का जन्म, क्षमा राव का जन्म कब हुआ था? पंडिता क्षमा राव का जन्म कब हुआ था? 1870, 1875, 1890, 1895। ये सारे प्रश्न आपके बीटीसी टेक्स्ट बुक से लिए गए हैं, जो आपके टेट, सी टेट की परीक्षा में अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं, जिसमें से 25 अंक आपके पूछे जाते हैं। तो सही उत्तर है 1890। शंकर चरितम, शंकर चरितम और मीरा लहरी किसकी रचना है? शंकर चरितम और मीरा लहरी किसकी रचना है? क्षमा राव, भवालकर, मिथिलेश कुमारी, पुष्पा दीक्षित, इनमें से यह किसकी रचना है? तो सही उत्तर है क्षमा राव। संस्कार के कितने प्रश्न हैं? संस्कार अर्थात संस्कार के कितने प्रकार हैं? संस्कार के कितने प्रकार हैं, यह भी हमारे टेक्स्ट बुक से ही प्रश्न है। संस्कार के कितने प्रकार हैं? तो संस्कार के दो, तीन, पाँच, छः। दो, तीन, पाँच, छः। तो सही उत्तर होंगे इसके पाँच। मुख्य प्रकार पाँच हैं। उपनयन। उपनयन का अर्थ क्या है? उपनयन जिसे हम लोग जनेऊ होना भी कहते हैं। यज्ञोपवीत, मुंडन करवाना, अक्षरारंभ, अक्षर आरंभ कोई नहीं। तो सही उत्तर है यज्ञोपवीत। स्वामी दयानंद का जन्म कब हुआ? स्वामी दयानंद का जन्म कब हुआ? 1820, 1824, 1826, 1828। तो सही उत्तर है 1824। कर्मवीर कौन था? कर्मवीर कौन था? जो पिछले स्टेट में भी क्वेश्चन पूछा गया था, कर्मवीर कौन था? राम प्रवेश राम, दयानंद, विवेकानंद, विधान चंद्र राय। तो सही उत्तर है इसका राम प्रवेश राम। इस प्रकार मैंने आपके सामने 30 कलेक्टिव प्रश्नों का संचय दिखाया है। इसके बाद वाले भाग टो, भाग दो में मैं पुनः 30 प्रश्न और लेकर आऊँगा। तब तक के लिए धन्यवाद। आप इस चैनल में बने रहिए और निश्चित रूप से आपको अच्छा लगा तो इसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि भाग टू तुरंत आपके सेट पर अवेलेबल हो जाए। इसके लिए धन्यवाद।